लाल किताब के अचूक उपाई प्रतियक जातक की कुंदली में अशुब ग्रहों की स्थिती अलग-अलग रहती है, परंतु, कुछ कर्मों के आधार पर भी ग्रह आपको अशुब फल देते हैं, व्यक्ति के कर्म को कर्म के द्वारा किस प्रकार? नवग्रह के अशुब फल प्राप्त होते हैं, आए जानते हैं, चंद्र, सम्मांजनक स्त्रियों को कश्ट देने जैसे, माता, नानी, दादी, सास एवं इनके पद के समानवाली स्त्रियों को कश्ट देने एवं किसी से द्वेश पूर्वकली, वस्तु के कारण चंद्रमा अ बुध अशुब फल देता है, इसी के साथ ही जड़े को कश्ट देने पर भी बुध अशुब फल देता है, गुरु, अपने पिता, दादा, नाना को कश्ट देने अथवा इनके समान सम्मानित व्यक्ति को कश्ट देने एवं साधू संतों को कश्ट देने से गुरु सूरिया, किसी का देल दुखाने, कश्ट देने, किसी भी प्रकार का टैक्स छोरी करने एवं किसी भी, जीव की आत्मा को ठेस पहुचाने पर सूरिया अशुब फल देता है, शुक्र, अपने जीवन साथी को कश्ट देने, किसी भी प्रकार के गंदे वस्त्र पहनने, घर में गंदे एवं फटे, पुराने वस्त्र रखने से शुब अशुब फल देता है, मंगल भाई से जगडा करने, भाई के साथ धोखा करने से मंगल के अशुब फल शुरू हो जाते हैं, इसी के साथ अपनी पत्मी के भाई, साले का अपमान करने पर भी मंगल अशुब फल देता ह शनी ताउ एवं चाचा से जगड़ा करने एवं किसी भी महंतम करने वाले व्यक्ती को कश्ट देने अपशब्द कहने एवं इसी के साथ शराब मास खाने पीने से शनी देव अशुब फल देते हैं कुछ लोग मकान एवं दुकान के राये से लेने के बाद खाली नहीं करते अथवा उसके बदले पैसा मानते हैं तो शनी अशुब फल देने लगता है राहू राहू सर्प कही रूप है अतह सपेरे का दिल दुखाने से बड़े भाई को कश्ट देने से अथवा बड़े भाई का अपमान करने से ननिहाल पक्षवालों का अपमान करने से राहू केतू भातीजे एवं भांजे का दिल दुखाने एवं उनका हक छीनने पर केतू अशुब फल देता है कुत्ते को मारने एवं किसी के द्वारा मरवाने पर किसी भी मंदर को तोडने अथवा द्वजा नश्ट करने पर इसी के साथ ज्यादा कंजूसी करने पर केतू अशु चाहिए किसी को कश्ट या छल कपट द्वारा अपनी रोजी नहीं चलानी चाहिए किसी भी प्राणी को अपने अधीन नहीं समझना चाहिए जससे ग्रहों के अशुब कश्ट सहना पड़े